Today we are going to take second chapter of NCRT Maths and the name of the second chapter is polynomial, polynomials, polynomials have two words and one word is poly and second word is nomial, poly means meaning, nomial means term. तो इसका पतलब दुआ, the expression in which there are many terms is known as polynomials, अब polynomials में, monomials, binomials इस तरह से तमाम आपके होंगे, जो आपके course में है, polynomials में बहुत से variable हो सकते हैं, लेकिन जो आपके course में है, उसमें सिर्फ one variable के polynomials के बारे में है, तो हम लोग one variable के polynomials को देखते हैं, suppose that 3x plus 2, आपका कोई expression है, तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, तो इसमें यह ही variable है और वो variable है आपका x, तो इसको हम बोलेंगे linear, sorry, आगे देखता हूँ पहले, यह आपका polynomial हो गया, अब इस polynomial में इसकी degree क्या है, हम यह देखेंगे, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो इस polynomial में variable है आपका x, और x की जो power है वो है 1, इसलिए हम इसको बोलेंगे 1 degree का polynomial, और इसको हम बोलेंगे linear polynomial, और आगे देखते हैं, 3x square minus 3x plus 2, एक और expression लेते हैं हम लोग, और इसको जहाँ से देखेंगे, यह हमारा polynomial हो गया, और 1 variable का, single variable का polynomial हो गया, अगर हमें इस polynomial की degree find out करनी है, तो हमें इसमें variable की जो greatest power होगी, जो maximum power होगी, वही degree आपका polynomial होगा, यहाँ पर हम इसमें देखेंगे, जो variable हमारा x है, और x की maximum power 2 है, therefore, इस polynomial की degree हो जाएगी 2, इसी तरह से, एक और देखते हैं, x cube, प्लस 3x square, माइनस 2x, प्लस 1, अगर इस polynomial में हम देखेंगे, तो maximum power हमारी 3 है, इस तरह इस polynomial की degree हो जाएगी 3, two variables are more than two variables का भी polynomial होता है, और उसमें भी degree होती है, लेकिन वो आपके course में अभी इस समय नहीं है, तो इसरे हम उसके बारे में अभी कोई भी चर्चा नहीं करेंगे, हम लोग single degree का polynomial देखेंगे, अब एक बात और समझ लेते हैं, यहाँ पर जो आपके course में हैं, उन्हीं जीरों को हम आपको बताने की courses कर रहें हैं, अगर polynomial की degree 1 होगी, अगर polynomial की degree 1 होगी, तो उसमें 0s 1 होगा, माने उस polynomial के पास 1 0 होगा, 1 0s, अगर polynomial की degree 2 है, तो उस polynomial के पास 2 0s होगे, अगर polynomial की degree 3 है, तो उस polynomial के पास 3 0s होगे, अगर उस किसी polynomial की degree 5 है, तो उस polynomial के पास 5 0s होगे, अगर किसी polynomial के पास degree n है, तो उस polynomial के पास n 0s होगे, ये बात आपको समझ में आ गई होगी means किसी भी पॉलिनोमियल की जो डिगरी होगी उसके पास उतने ही जीरोज होगी अब यहाँ पर ही बात फों लोगों को ये समझी है कि जीरोज क्या है तो जीरोज क्या है इस बात को आप अच्छी तरीके से समझो अगर इस पॉलिनोमियल में x की जिस वैलू के लिए इस पॉलिनोमियल की वैलू जीरो हो जाएगी x की वही वैलू इस पॉलिनोमियल की का जीरोज हो जाएगा सिमिलरी इसमें भी x के जिन जिन वैलूज के लिए इस पॉलिनोमियल की वैलू जीरो हो जाएगी X की वो वो values उस polynomial के zeros हो जाएंगे आपको ये बात मुझे लगता है समझ में आ गई होगी अब हुम लोग और आगे थोड़ा समझने की कोसिस करते हैं यहाँ पर जो आपके पास polynomial चेप्टर का जो first exercise है that exercise is 2.1 और exercise 2.1 में कुछ graphs दिया गया है polynomials को graph के फार में दिया गया है और हमें ये find out करना है कि उस polynomial के पास number of zeros क्या होगी अब इसको हम लोग देखते हैं यहाँ पर हमारा तो question कह रहा है the graphs of y is equal to px y is equal to tx px means any polynomial अब यह और उस polynomial को y के equal suppose कर लिया गया है तो आपको यहाँ पर यह और उसके बाद कुछ graphs आप के लिए गया है यह पहला graph जो आपके पास दिया गया है अब उसको देख लेते हैं यह आप जानते हैं कि यह x axis, x dash, y axis, y dash, origin point, o इसमें आपके पास दिया गया है यह graph दिया गया है इस तरह से means एक line है और वो line जो है वो x axis के parallel है तो x axis के parallel अगर कोई line है तो फिर y की value 0 नहीं हो सकती और अगर y की value 0 नहीं हो सकती it means इस polynomial के पास कोई भी 0s नहीं होंगे it means number of 0s फार्दिस polynomial बिल भी 0 और number of 0s 0 कब होंगे जब polynomials की बिगरी 0 होगी it means इस polynomial के पास कोई भी variable नहीं होगा आपको सुन्दे आटा योगी बिल बाद तो इसलिए इस question के लिए अगर हम देखेगे क्योंकि इसमें x की किसी भी value के लिए y की value 0 नहीं होगी क्योंकि हमें पता है कि y की value 0 x-axis पर ही वोगी है और इसलिए x-axis का जो equation होता है x-axis का जो equation होता है उसको हम बोलते है y is equal to 0 तो y की value 0 कब होगी वो जब हमारा polynomial x-axis को intersect करेगा जहां जहां polynomial का graph x-axis को intersect करेगा वहां वहां y की value 0 हो जाएगी और x की वही value उस polynomial के लिए 0s होगी अब यहां पर हमें 0s नहीं find out करना number of 0s find out करना है तो for this graph number of 0s number of 0s will be 0 and this is our answer now to take second part of this question second graph has been given in this form we know this is x-axis x-dash y-axis y-dash origin point I told you in previous graph for y is equal to 0 अगर y की value 0 है it means वह graph x-axis को intersect करेगा जहां पर x-axis को intersect करेगा y की value नहीं 0 होगी means x की उसी value के लिए जो polynomial है उसकी value 0 होगी और it means हमारा ग्राफ है वह x-axis को intersect करना चाहिए अगर वह x-axis को intersect करेगा तभी y की value 0 होगी तो यहां पर देखते हैं कि हमारा यह graph x-axis को कितने time intersect कर रहा है हम अगर यहां पर देखें तो हमारे इस graph में x-axis को केवल एक बार intersect किया जा रहा है इस graph के बार तो यह graph इस graph में x-axis one time intersect पोड़ा तो इसलिए number of zeros number of zeros will be one we take some more question some more graph and we have been given another graph इस तरे से हमारा graph दिया गया है x-axis x-dice y-axis y-dice and this is origin point now we see in this graph that this graph intersect here here and also there means इस graph में हम देख रहे हैं कि जो भी हमारा graph है उसमें x-axis 3 times intersect पो रहा है कितने times? 3 times तो अगर यह 3 times intersect पो रहा है it means it means 3 points पर y-dice 0 इसलिए number of zeros will be 3 1, 2, 3 number of zeros will be 3 जो यह कर्ण हमारा बन रहा है यह कर्ण x-axis को 3 times intersect कर रहा है और अगर 3 times intersect करेगा तो number of zeros will be 3 now we take some more question fourth graph has been given in this form x-axis, x-dash, y, y-dash or is it y-4 this curve intersect x-axis at 2 points therefore number of zeros will be 2 now we take another graph origin point x-axis, x-dash, y, y-dash and we have been given the graph this type of graph हमारा है तम देख रहें जी यह कर्ण है हमारा यह x-axis को कितने times intersect कर रहा है we see here 1, 2, 3, and 4 यह कर्ण जो है x-axis को 4 times intersect कर रहा है therefore number of zeros is equal to 4 another graph has been given we see here this curve intersect at this point this point and this one therefore number of zeros will be 1 2 and 3 number of zeros is equal to 3 thank you